बादाम और मूंगफली दोनों सेहत के लिए लाभकारी माने जाते हैं, लेकिन लोग यह जानना चाहते हैं कि दोनों में क्या ज़्यादा फायदेमंद है। तो चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले जानते हैं बादाम के पोषक तत्व। बादाम में fibre, protein, vitamin E, copper, phosphorus और मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। बादाम का सेवन करने से पाचन दुरुस्त रहता है, दिमाग तेज होता है और शरीर में एनर्जी आती है। रोजाना बादाम का सेवन करने से ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कंट्रोल में रहती है, जिससे हृदय स्वस्थ रहता है। जानते हैं मूंगफली के पोषक तत्व। मूंगफली के पोषक तत्व हैं protein, vitamin E, copper, phosphorus और मैग्नीशियम के अलावा कई सारे मिनरल्स भी पाए जाते हैं। दोस्तों, दोनों nuts में एक जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, लेकिन इनकी मात्रा में अंतर होता है। मसलन एक मुट्ठी रोस्टेड बादाम में 170 के करीब कैलोरी, 6 ग्राम प्रोटीन और 3 ग्राम फाइबर होता है, जबकि एक मुट्ठी मूंगफली में 166 के करीब कैलोरी, 7 ग्राम के करीब प्रोटीन और 2 ग्राम फाइबर पाया जाता है। तो यह तो स्पष्ट है कि कैलोरी और फाइबर के मामले में बादाम ज़्यादा फायदेमंद है, जबकि मूंगफली में प्रोटीन ज़्यादा होता है। हालांकि मूंगफली खाने के नुकसान ज़्यादा बताए जाते हैं, ऐसे में बादाम अधिक लाभदायक है। दोस्तों, अब तो आप जान ही गए होंगे बादाम या मूंगफली दोनों में ज़्यादा फायदेमंद क्या है। यह जानकारी आप लोगों को कैसी लगी? अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना सपोर्ट दें। Thanks for watching.